कुदरत के ऐसे कई करिश्मे हैं जिन्हें देख इंसान तो क्या विज्ञान तक हैरान रह गया। इन्हीं करिश्मों में से एक है दुनिया का सबसे छोटा रेगिस्तान, जो बर्फीले इलाके में बना हुआ है। ये रेगिस्तान ऊंचे पहाड़ों पर स्थित है, जिसे देख हर कोई हैरान रह गया। दुनिया का सबसे छोटा रेगिस्तान कनाडा के युकोन में मौजूद है, जिसका नाम है कारक्रॉस डेजर्ट। ये डेजर्ट मात्र एक वर्ग मील में फैला हुआ है, जिसकी दूरी आप बड़े ही आराम से पैदल चलकर ही तय कर सकते हैं। वहीं इस रेगिस्तान के पास एक छोटा सा गांव भी है, जिसका नाम है कारक्रॉस गांव। ये गांव करीबन साढ़े चार हजार साल पहले यहाँ बसा था और अगर यहाँ की जनसंख्या की बात की जाए तो फिलहाल यहाँ कुल 301 लोग रहते हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि क्रॉस रिवर के आसपास बेहद दुर्लभ वनस्पतियां पाई जाती हैं, जिनके बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी है। ये रेगिस्तान काफी ऊंचाई वाले इलाके में मौजूद है, जो अपने आप में हैरान कर देने वाली बात है। वहीं इस इलाके के बारे में पहले किसी को भी कोई भी जानकारी नहीं थी, लेकिन फिर यहाँ साढ़े चार हजार साल पहले कुछ जनजातियां बसी। ये जनजातियां यहाँ तब बसी जब यहाँ प्रकृति द्वारा ही एक पुल का निर्माण हुआ। दरअसल यहाँ कई हजार साल पहले बेनेट और नारिस झीलें एक दूसरे से मिला करती थी और इस दौरान कुदरत द्वारा ही यहाँ एक पुल का भी निर्माण हो गया, जिसके बाद इस पुल से होते हुए कई लोग यहाँ बसते चले गए। अब बात करते हैं कि आखिर कैसे इस ऊंचाई वाले इलाके में ये रेगिस्तान बन गया। कहा जाता है कि करीबन चौबीस हजार साल पहले यहाँ विस्कॉन्सिन मैकनेल ग्लेशियर बनने के दौरान उत्तरी यूकॉन में कई ग्लेशियर जम गए थे और इसी वक्त कारक्रॉस में भी करीबन एक किलोमीटर तक बर्फ जम गई। फिर जब ये बर्फ धीरे धीरे पिघलने लगी तो दक्षिणी यूकॉन इलाके में पानी बढ़ने लगा, जिससे यहाँ नहरें बनने लगी। अब इस इलाके में रेगिस्तान बनने के पीछे का कारण लोगों द्वारा बताया जाता है कि क्योंकि ग्लेशियर पिघल चुके थे तो इस कारण उत्तर पश्चिमी इलाकों से रेतीली हवाएं चलने लगी, जिससे ये अनुमान लगाया जाता था कि इन्हीं रेतीली हवाओं ने दुनिया के एक ऊंचाई वाले इलाके में एक अद्भुत रेगिस्तान बना दिया। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ मौजूद झील के सूखने के कारण इस जगह पर रेगिस्तान बन गया। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि आज भी बेनेट झील के आसपास कई बार तेज रेतीली हवाएं चलती हैं, जिसके कारण आज भी यहाँ कई छोटे-छोटे रेत के टीले बन जाते हैं। स्थानीय लोगों की मान्यता है कि ये अनोखा रेगिस्तान हिमयुग, हवा और पानी के मिश्रण से बना होगा। आज की तारीख में ये जगह लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बन गई है। सर्दियों के मौसम में इस इलाके में काफी बर्फबारी होती है, जिसमें एंजॉय करने यहाँ दूर-दूर से लोग आते हैं। वहीं गर्मियों में यहाँ कई बाइक प्रेमी बाइक चलाते हैं। सैलानियों के साथ-साथ इस जगह पर कई वैज्ञानिक और भूवैज्ञानिक भी शोध करने आते हैं। इन सभी वैज्ञानिकों के लिए यहाँ खोज का विषय है इस ऊंचाई वाले इलाके में एक छोटा सा रेगिस्तान, जिसमें वो आज भी शोध ही कर रहे हैं। वहीं वैज्ञानिकों का मानना है कि कारक्रॉस रेगिस्तान का जन्म कुदरत की करीबन दस हजार साल की मेहनत का फल है, जो यहाँ इतनी ऊंचाई में इस रेगिस्तान का जन्म हुआ।